नमस्कार, मैं उत्कर्ष स्वागत करता हूं आपका Dilli-किसकी में। आज हम नई दिल्ली लोकसभा क्षेत्र में हैं और इस लोकसभा क्षेत्र में प्रत्याशी के रूप में उतर रही हैं बांसुरी स्वराज। इस लोकसभा क्षेत्र में आपके नेतृत्व में यदि आप चुन के आती हैं तो क्या प्रमुख कार्य होंगे? 100 दिन का आपने अपना प्रस्तुत कर दिया है कल, लेकिन आप अपने मुख से बताएं कि वास्तव में 100 दिन के भीतर किन एक्शन प्लान के तहत आप नई दिल्ली लोकसभा क्षेत्र में जनता के सामने दिखेंगी?
जी बिल्कुल। देखिए, सबसे पहला यहाँ पर इतनी ज़्यादा ऐसी कई जन कल्याणकारी योजनाएं हैं जो हमारे आदरणीय यशस्वी प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने चलाई हैं, लेकिन अपने राजनीतिक स्वार्थ के कारण माननीय मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल जी ने दिल्ली की जनता को उनसे वंचित रखा है। जैसे कि आयुष्मान भारत, आप भी जानते हैं कि आयुष्मान भारत में 5 लाख रुपए तक का एक मेडिकल फ्री कवर, एक मुफ्त मेडिकल फ्री कवर जो है वो मिलता है लाभार्थियों को, लेकिन दिल्ली की जनता को माननीय मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल जी ने आयुष्मान भारत से वंचित रखा है। यहाँ पे वो इम्प्लीमेंट ही नहीं हुई। तो सबसे पहला कार्य जो मैं करूँगी कि जो भी मुझे मुहिम छेड़ने की आवश्यकता है वो करके ऐसी जन कल्याणकारी योजनाएं जो केंद्र सरकार ने, मोदी सरकार ने बनाई हैं, लेकिन उसमें अवरोध पैदा कर रहे हैं माननीय मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल जी, उसके लिए काम करूंगी कि वो भी दिल्ली में लागू हो। दूसरा, माननीय प्रधानमंत्री जी की लखपति दीदी स्टार्टअप इंडिया और स्टैंडअप इंडिया से प्रेरित होकर मेरा खुद का मानना है कि नई दिल्ली में हम एक स्टार्टअप हब बनाएंगे, एक ऐसा हब जहां पर आप आइडिया लेकर आ जाइए, उसके बाद उस आइडिया को फलीभूत करने के लिए जिस भी प्रकार के ज्ञान की आपको आवश्यकता है, लीगल कंप्लायंसेस हो गए, इन्वेस्टर्स में आपको क्या करना चाहिए, इन्वेस्टमेंट कैसी लेनी चाहिए, उस आइडिया में मार्केटिंग के लिए आपको क्या करना चाहिए, एक हब ऐसा होगा जहां पर आपको वो सारी सहूलियत मिलेगी। इससे युवाओं के लिए रोजगार के एक सृजन का एक नया तरीका भी होगा और यहाँ पर हम लोग महिलाओं के लिए सेल्फ हेल्प ग्रुप्स में भी उनकी रजिस्ट्रेशन में, उनके बनने में जो भी हमें उनकी मदद करनी है उसके लिए भी करेंगे। तीसरा मेरा मानना है कि रात्रि सुरक्षा के लिए और महिला सुरक्षा के लिए अगर हम टेक्नोलॉजी लेवरेज करें तो उससे बहुत आसानी होगी। जैसे अगर सर्वेलेंस में ड्रोन्स का आप इस्तेमाल करें तो उसके प्रावधान भी हम उस पर भी काम करने का प्रयास करेंगे। और एक बहुत बड़ा मुद्दा दिल्ली जैसे महानगर में वो है ट्रैफिक। आप भी जानते हैं कि दिल्ली कैंट में सरदार पटेल मार्ग हो गया, धौला कुआं हो गया, यहाँ पे ट्रैफिक की बहुत ज़्यादा दिक्कत है। तो एक मास्टर प्लान और एक एक्शन प्लान बनाकर इसके लिए हम क्या कर सकते हैं वो भी देखेंगे।
और एक बहुत अहम मुद्दा जो स्थानीय मुद्दा दिल्ली वासियों के लिए, वो है डीसीलिंग का। जितने भी कमर्शियल प्रेमिसेस हैं, आपके दुकानें हो गई या फिर और भी कोई व्यवसायिक परिसर हैं, उसमें डीसीलिंग का ऑर्डर आ जाने के बावजूद भी अरविंद केजरीवाल जी की सरकार जो है वो डीसील कर नहीं रही है, अवरोध डाल रही है। तो उस मुद्दे को भी अपने पहले सौ दिनों में ही उठाने का प्रयास करूँगी। बिल्कुल मुझे लगता है कहीं ना कहीं जैसे अभिमन्यु ने अपनी माता के गर्भ से सीखा था चक्रव्यूह का भेदन, शायद मैं भी अपनी माता के ही संस्कारों का सार हूँ। तो वो तो मैं बिल्कुल उससे तो नहीं हटूंगी, कहूँगी कि माँ का आशीर्वाद है। लेकिन पहला चुनाव होने के बावजूद मैं अकेली नहीं हूँ, मेरे साथ मेरे पूरे संगठन की शक्ति है, पार्टी की शक्ति है और हम सब के पंत प्रधान, देश के प्रधान सेवक श्री नरेंद्र मोदी जी का कुशल नेतृत्व है। ये चुनाव मोदी जी की गारंटी का चुनाव है, क्योंकि मोदी जी की गारंटी सभी गारंटी पूरी होने की गारंटी है।
तो ये थी हमारे साथ नई दिल्ली लोकसभा क्षेत्र से भाजपा की प्रत्याशी बांसुरी स्वराज जी। Dilli-किसकी में आने वाले तमाम दिनों में आपको लोकसभा चुनाव के सभी पहलुओं पर अहम जानकारी देते हुए Dilli-किसकी आता रहेगा। धन्यवाद, बने रहें डीडी के साथ।